कोरोना के बढ़ते केसों को लेकर ब्रिटेन ने एक और कदम उठाया है। आपको बता दें कि अब ब्रिटेन आने वाले पैसेंजर्स के लिए कोरोना रिपोर्ट और क्वारंटाइन होना अनिवार्य है। सभी इंटरनेशनल पैसेंजर्स को अनिवार्य रूप से 14 दिन के क्वारंटाइन पीरियड का पालन करना होगा। इसी के साथ ही उन्हें ब्रिटेन में तभी प्रवेश दिया जाएगा जब उनके पास कोरोना की नेगेटिव रिपोर्ट होगी। पहले भी ब्रिटेन द्वारा अनेकों कदम कोरोना को रोकने के लिए उठाए जा चुके हैं, लेकिन कोरोना के केसों में कमी नहीं हुई, जिसके चलते अब ये कदम उठाया गया है। आपको बता दें कि ब्रिटेन ने सभी ट्रैवल कॉरिडोर बंद करने का फैसला कोरोना के बढ़ते मामलों के बीच लिया है। प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन ने गुरुवार को इसका ऐलान किया था। इस दौरान उन्होंने बताया कि देश में इन नए नियमों को 18 जनवरी सुबह 4 बजे से अमल में लाया जाएगा। उन्होंने बताया कि सभी इंटरनेशनल पैसेंजर्स को अनिवार्य रूप से 14 दिन के क्वारंटाइन पीरियड का पालन करना होगा। इसी के साथ उन्हें ब्रिटेन में तभी प्रवेश दिया जाएगा जब उनके पास कोरोना की नेगेटिव रिपोर्ट होगी। वहीं मैक्सिको में पिछले 24 घंटों में रिकॉर्ड 21,366 मामले सामने आए हैं। ये देश में एक दिन में मिलने वाले संक्रमितों का सबसे बड़ा आंकड़ा है। बीते दिन 1106 लोगों की जान भी गई। बताया तो यह भी जा रहा है कि यहाँ अब तक कुल सोलह लाख नौ हजार सात सौ पैंतीस लोग कोरोना से संक्रमित हो चुके हैं। महामारी की वजह से जान गंवाने वाले लोगों का आंकड़ा भी एक लाख उनतालीस हजार बाईस पहुंच गया है। वहीं यहाँ यह भी बता दें कि ब्राजील में कोरोना के नए वेरिएंट की रिपोर्ट्स के बाद साउथ अमेरिका और पुर्तगाल से आने वाली फ्लाइट्स पर भी बैन लगा दिया गया है। ट्रांसपोर्ट सेक्रेटरी ग्रांट शेप्स के मुताबिक शुक्रवार से पुर्तगाल के लोगों की एंट्री पर बैन लगाया गया है, क्योंकि साउथ अमेरिका से यूरोप आने वाले ज्यादातर लोग पुर्तगाल होकर आते हैं। यूएस के प्रेसिडेंट इलेक्ट जो बाइडेन के मुताबिक एडमिनिस्ट्रेशन कोविड 19 वैक्सीनेशन की प्रक्रिया में तेजी लाने के लिए कम्युनिटी वैक्सीनेशन सेंटर्स और मोबाइल हेल्थ क्लिनिक पर संसाधनों को बढ़ाया जाएगा। यहाँ यह भी बता दें कि रूस में बीते 24 घंटे में 24,715 कोरोना के नए केस सामने आए हैं। रूस में अब तक 35.20 लाख लोगों में कोरोना संक्रमण की पुष्टि हो चुकी है। इसमें 29.9 लाख लोग ठीक भी हो चुके हैं और चौसठ हजार चार सौ पचानवे लोगों की मौत हो चुकी है। बता दें कि मॉस्को रूस का सबसे प्रभावित शहर है। मॉस्को में बीते दिन 5,534 नए केस सामने आए हैं। वहीं फ्रांस ने कोरोना को लेकर दो अहम फैसले किए, जिसके तहत तीन महीने के सख्त लॉकडाउन के बाद अब सरकार यहां स्कूल खोलने की तैयारी कर रही है।
लेकिन इसके पहले उसने 10 लाख बच्चों का टेस्ट कराने का फैसला लिया है। दूसरा फैसला यह है कि सरकार लॉकडाउन आगे नहीं बढ़ाएगी। इस बारे में जल्द विस्तार से जानकारी दी जाएगी। बताते चले कि दुनिया में कोरोना मरीजों का आंकड़ा 9.43 करोड़ से ज्यादा हो गया है। 6 करोड़ तिहत्तर लाख से ज्यादा लोग ठीक हो चुके हैं। अब तक 20 लाख सत्रह हजार से ज्यादा लोग जान गंवा चुके हैं।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lightning.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.